हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम UPTGT civics का पेपर जो कि होगा 2004 का, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, एक विषय को समवर्ती सूची में शामिल कहा जाता है जब इस पर कानून पास किया जा सकता है, तो ये किसके द्वारा होगा? तो आंसर हमारा हो जाएगा केंद्रीय एवं राज्य द्वारा। केंद्रीय और राज्य सरकारों द्वारा कानून पास कर दिया जा जाएगा तो उस विषय को समवर्ती सूची में शामिल कहा जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। संघ सूची पर केंद्र को तथा राज्य सूची पर राज्य को तथा समवर्ती सूची को, मतलब दोनों को, समवर्ती सूची में केंद्र भी होगा और राज्य भी होगा, दोनों को कानून बनाने का अधिकार है। यद्यपि केंद्र द्वारा बनाया गया कानून प्रभावी होगा। तो थर्ड ऑप्शन केंद्र, केंद्रीय और राज्य सरकार यहाँ पर सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुसार भारत है एक, तो आंसर हो जाएगा राज्यों का संघ। राज्यों का संघ। अनुच्छेद एक में वर्णित है कि भारतीय अर्थात इंडिया जो है राज्यों का संघ होगा। अगला है, सरकार के संघीय व्यवस्था में शक्तियां बांटी होती हैं, तो आंसर होगा एक, केंद्र और इकाइयों के बीच में। केंद्र और इकाइयों के बीच में, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन संघीय व्यवस्था की प्रमुख आवश्यक विशेषता है। अगला है, भारतीय संविधान संविधान के राज्य नीति राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों को बनाने में किस देश का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है? तो आंसर हो जाएगा आयरलैंड। नीति निर्देशक तत्वों को आयरलैंड के संविधान 1939 से लिया गया है, जो संविधान में अनुच्छेद 36 से 51 में है और भाग वर्ण किसमें वर्णित है? तो भाग चार में वर्णित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि राष्ट्रपति को त्यागपत्र देना है तो वो अपना त्यागपत्र किसको देगा? तो उपराष्ट्रपति को देगा। उपराष्ट्रपति नहीं होगा तो फिर उसके बाद जो है भारत का मुख्य मुख्य न्यायाधीश को देगा। तो यहाँ पर यहाँ पर उपराष्ट्रपति ऑप्शन में है, तो हमारा आंसर उपराष्ट्रपति ही होगा। अगला है, संघ लोक सेवा आयोग का प्रधान कौन होता है? तो यहाँ पर हो जाएगा एक अध्यक्ष। एक अध्यक्ष। संघ लोक सेवा आयोग में एक अध्यक्ष तथा वर्तमान में दस सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन है, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद जो है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। लोकसभा यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अधिकतम कितने दिनों के अंदर राज्यसभा एक निश्चित विधेयक को अस्वीकृत या स्वीकृत होने के पश्चात लोकसभा को वापस कर सकती है? तो आंसर हो जा, हो जाएगा चौदह दिन। चौदह दिन। यदि कोई पास किया गया निश्चित धन विधेयक राज्यसभा की सिफारिशों के लिए उसके पास भेजा गया विधेयक चौदह दिन की उक्त अवधि के भीतर लोकसभा को लौटाया नहीं जा, जाता तो चौदह दिन बीत जाने पर विधेयक पारित माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि लोकसभा और राज्यसभा के बीच एक धन विधेयक पर मतभेद हो जाता है तो राज्यसभा अपनी सिफारिशें भेज सकती है जिसे लोकसभा स्वीकार या अस्वीकार कर सकती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा आ, सही है? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है ए, इसके सदस्य जो हैं एक तिहाई प्रत्येक दो वर्ष में रिटायर होते हैं। इसके सदस्यों का एक तिहाई एक तिहाई प्रत्येक दो वर्ष में रिटायर हो जाते हैं। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। राज्यसभा का कभी विघटन नहीं होता, इसके सदस्य जो हैं छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। इनके सदस्यों में एक तिहाई प्रत्येक दूसरे वर्ष पद मुक्त हो जाते हैं। तो ये कभी विघटन नहीं होता राज्यसभा का, और ये छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं और एक तिहाई का क्या हो जाता है, एक तिहाई दूसरे वर्ष ही क्या है, पद मुक्त हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय की सीट नई दिल्ली में है, पर यह कहीं भी अपनी सीट रख सकता है। सीट कहाँ होगी इसका निर्णय कौन करेगा? तो इसका निर्णय होगा मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से, राष्ट्रपति की स्वीकृति से मुख्य न्यायाधीश। अगला क्वेश्चन है, धन अनुदान के लिए, तो धन अनुदान के लिए क्या है, राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। राष्ट्रपति की धन अनुदान के लिए राष्ट्रपति की पूर्व सहमति क्या होगी, आवश्यक होगी। कोई धन विधेयक राज्यसभा में पेश नहीं किया जा सकता, वह राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति अध्यादेशों को तभी लागू करते हैं जब संसद का सत्र चालू नहीं होता है। संसद का सत्र क्या होता है, चालू नहीं होता, तभी क्या होता है, राष्ट्रपति अध्यादेशों को लागू कर सकता है। राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश संसद के विश्रांति काल में उस समय जारी किया जाता है जब राष्ट्रपति को ये विश्वास हो जाए कि ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो गई हैं जिसके अनुसार अविलंब कार्यवाही करना आवश्यक है। तब क्या होगा, तब यहाँ पर संसद का सत्र चालू नहीं होगा, उस पर क्या होगा, राष्ट्रपति अध्यादेश को लागू कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, एक राज्य की विधानसभा और विधान परिषद के संयुक्त सत्र का सभापतित्व कौन करता है? तो आंसर हो जाएगा विधानसभा का अध्यक्ष। तो राज्य की विधानसभा और विधान परिषद के संयुक्त सत्र का समा, सभापतित्व कौन करता है? विधानसभा का अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, संघ राज्य क्षेत्रों जिनकी अपनी कोई विधायिका नहीं होती के लिए विधि का निर्माण किया जाता है, इसके इसके द्वारा इसके द्वारा संसद, यहाँ पर सही आंसर हो हो जाएगी किनके द्वारा? तो संसद के द्वारा। तो अनुच्छेद 239 संसद द्वारा बनाई गई विधि द्वारा अन्यथा उपबंधित सिवाय प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा और वह अपने द्वारा ऐसे पदाभिमान सहित जो वह निर्दिष्ट करे, नियुक्त करे गए प्रशासक के माध्यम से उस मात्रा तक कार्य करेगा जितनी वह ठीक समझता है। अगला क्वेश्चन है, राज संघ जो है, संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन कौन करता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति अपने द्वारा नियुक्त प्रशासकों के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा और राज्यसभा संयुक्त रूप से बैठती हैं तो दोनों के बीच कोई एक असहमति होती है तब संयुक्त रूप से बैठती। यदि कोई विधेयक एक सदन द्वारा पारित किए जाने पर दूसरे सदन को आरोपित किए जाने के पश्चात दूसरे सदन द्वारा विधेयक अस्वीकार कर दिया गया या विधेयक में किए जाने वाले संशोधनों के बारे में दोनों सदन अंतिम रूप से असहमत हो, तब क्या है, दोनों के बीच में बैठकें होगी। अगला क्वेश्चन है, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो आठवीं अनुसूची में सोलह भाषाओं का उल्लेख है। आगे है, किन दो भाषाओं का उपयोग भारत के किसी भी हिस्से में भाषाओं के रूप में नहीं होता है? तो सिंधी और संस्कृत जो है वो कहीं पर भी भाषा के रूप में इसका इस्तेमाल नहीं होता है। आगे देखते हैं, भारत की राष्ट्रपति एक संसद सदस्य नहीं होता है क्योंकि क्योंकि उसे यह देखना है कि वह निष्पक्ष रहे, उसे यह देखना है कि वह निष्पक्ष रहे। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के पुनः जुटने के बाद कितने दिन तक प्रभावी रहता है? तो छः सप्ताह तक प्रभावी रहता है। राष्ट्रपति द्वारा एक कोई भी आदेश जो है अध्यादेश संसद के पुनः जुटने के बाद कितने तक प्रभावी रहेगा? छः सप्ताह। राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश का प्रभाव केवल छः मास तक रहेगा। यदि छः माह के अंदर संसद द्वारा अनुमोदित न कर दिया जाए, संसद द्वारा अनुमोदित किए जाने पर राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त करने पर अधिनियम बन जाता है। यदि संसद के अधिवेशन के प्रारंभ के बाद पहले जारी किए गए अध्यादेश को संसद द्वारा अनुमोदित किए जाने के लिए छः सप्ताह के अंदर संसद में पेश नहीं किया जाता तो अध्यादेश प्रभावहीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस चीज़ पर कर लगाने के लिए नगर निगम को अधिकार नहीं होता है? तो आंसर हो जाएगा बिक्री। बिक्री कर राज्य सूची का विषय है, बिक्री कर राज्य लगाता है और वसूलता है। अगला क्वेश्चन है, नगर निगम का औपचारिक प्रमुख होता है तो नगर निगम का औपचारिक प्रमुख होता है चुना हुआ मेयर, चुना हुआ मेयर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन निकाय निगम की शक्ति को व्यवहार में लाने में समर्थ नहीं है? तो आंसर हो जाएगा विकास अधिकारी। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज आता है किसमें, कौन सी सूची में आता है? तो आंसर हो जाएगा राज्य सूची में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पंचायती राज के स्थानीय स्वयं सरकार की तीन स्तरीय संरचना का एक संगठक नहीं है? तो आंसर होगा प्रखंड। पंचायती राज की तीन स्तरीय संरचना घटक ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत है, ना कि प्रखंड। अगला है, न्याय पंचायत कार्य करता है तो कुछ राज्यों और कुछ राज्य क्षेत्रों में। अगला क्वेश्चन है, केंद्र में लोक राष्ट्रपति सॉरी केंद्र में राष्ट्रपति शासन लगाता है कभी नहीं, संविधान में इसका प्रावधान नहीं है। तो केंद्र में जो है राष्ट्रपति शासन नहीं कभी लगता है। राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद थ्री फाइव सिक्स के तहत राज्यों की संवैधानिक तंत्र के फेल हो जाने पर लगाया जाता है, तो ये राज्यों में लगाया जाता है। अगला है, सामान्यतः ग्राम पंचायत उत्तरदायी नहीं है, इसके लिए जो है कृषकों को वित्त देना, इसके लिए क्या है, उत्तरदायी नहीं है कौन, ग्राम पंचायत। अगला क्वेश्चन है, संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है, तो संसदीय लोकतंत्र का अर्थ हो जाएगा वास्तविक कार्यपालिका उत्तरदायी होती है विधायपालिका विधायिका के प्रति। तो संसदीय शासन प्रणाली के दो कार्यपालिका हैं, एक नाम मात्र की, दूसरी वास्तविक शासनाध्यक्ष जो प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद होती है, विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र है लोगों की लोगों की लोगों द्वारा और लोगों के लिए एक सरकार, ये परिभाषा किसकी है? इब्राहिम लिंकन की है। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाए हो जाएगा। इब्राहिम लिंकन के अनुसार प्रजातंत्र प्रजा का प्रजा के लिए और प्रजा के द्वारा ही शासन होता है। अगला क्वेश्चन है, लोकमत तैयार करने की सबसे बड़ी शक्तिशाली एजेंसी है तो वो है चुनाव। लोकमत तैयार करने के लिए चुनाव ही सबसे शक्तिशाली एजेंसी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन घोषणा पत्र है? मैनिफेस्टो की श्रेष्ठ परिभाषा कौन क्या है? पार्टी संविधान, सरकार प्रतिबद्धता, राजनीतिक दल की प्रतिबद्धता या अभिनय? तो आंसर हो जाएगा सरकारी प्रतिबद्धता। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रमुख चुनाव आयुक्त को संविधान में दी गई एक विशेष प्रक्रिया का पालन किए बगैर हटाया नहीं जा सकता। यह प्रक्रिया वही है जो इनको हटाने के लिए अपनाई जाती है। तो इनमें से किन को हटाने के लिए अपनाई जाती है जो कि मुख्य चुनाव आयुक्त के लिए लागू होगी? तो आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए जो उपयुक्त होती है वही किसके लिए होगी? तो चुनाव, मुख्य चुनाव आयोग के लिए भी नियुक्त होगी। आगे है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त मुख्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के हटाने के समान ही प्रक्रिया के आधार पर हटाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन द्विदल पद्धति का एक लाभ नहीं है? तो आंसर हो जाएगा निर्वाचक की पसंद की सरलीकरण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक राजनीतिक एक राजनीतिक दल का अनिवार्य कार्यकलाप नहीं है? तो आंसर हो जाएगा समाचार पत्र प्रकाशित करना। ये राजनीतिक दलों का एक अनिवार्य कार्यकलाप नहीं है। बाकी जुलूस निकालना, पोस्टर, पर्चा, बैठकें, ये सारा का सारा है। सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो पाँच है, ब्रिटेन, अमेरिका, रूस, चीन और फ्रांस। आगे सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य चुने जाते हैं किस अवधि के लिए? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा दो वर्ष के लिए। बिल्कुल सही आंसर है दो वर्ष। दस अस्थायी सदस्यों का निर्वाचन आम सभा अपने दो तिहाई बहुमत से दो वर्ष के लिए करती है। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो आंसर हो जाएगा हमारा जेनेवा। जेनेवा में विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की विदेश नीति आधारित है इस पर गुट निरपेक्षता पर। थर्ड ऑप्शन सही है। भारतीय विदेश नीति गुट निरपेक्षता असंलग्नता पर आधारित है। अपनी तथा अपने साथ ही दूसरे देशों की प्रभुसत्ता का सम्मान करते हुए पारस्परिक सौहार्द कायम रखना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पंचशील का एक सिद्धांत नहीं है? पंचशील का एक सिद्धांत नहीं है तो आंसर हो जाएगा गुट निरपेक्ष नहीं है, बाकी पंचशील के सिद्धांत हैं।
अगला है, प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो आंसर हो जाएगा बिलग्रेड में। बिलग्रेड यहाँ सही आंसर है। प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन सितंबर 1961 में बिलग्रेड में राष्ट्रपति टीटो के सुझाव पर आमंत्रित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में न्यायपालिका है। तो भारत में न्यायपालिका क्या है? एक स्वतंत्र है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पहले किसने भारत के लिए एक संविधान का सुझाव दिया था? तो महात्मा गांधी जी ने। 1922 में महात्मा गांधी जी द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक संसदीय प्रकार की सरकार में निम्नलिखित में से कौन वास्तविक कार्यकारिणी शक्तियों का उपभोग करता है? तो आंसर हो जाएगा मंत्रिमंडल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक एकात्मक राज्य है? तो एकात्मक राज्य कौन सा हो जाएगा? यूके हो जाएगा। ब्रिटेन में एकात्मक व्यवस्था है जहाँ समस्त शक्तियाँ जो हैं केंद्र में निहित होती हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में एकात्मक विशेषता का समर्थक समर्थन नहीं करता? तो औपचारिक प्रधान के रूप में राष्ट्रपति जो है एकात्मक विशेषता का समर्थन नहीं करता है। औपचारिक प्रधान के रूप में राष्ट्रपति संसदीय शासन की विशेषता प्रकट करता है। संसदीय शासन में दो कार्यपालिका होती है, एक औपचारिक नाम मात्र की और दूसरी जो है वास्तविक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अधिनियम कहता है कि राज्यसभा विघटित नहीं की जा सकती? तो आंसर हो जाएगा हमारा अधिनियम 83। 83 कहता है कि राज्यसभा क्या है, विघटित नहीं होती, क्योंकि हर एक तिहाई सदस्य जो है संसद द्वारा विधि द्वारा एक निर्मित किए गए उपबंधों के अनुसार द्वितीय साल में क्या है समाप्ति पर यथाशीघ्र निर्मित किए जाते हैं, इसलिए क्या है वो राज्यसभा कभी भी विघटित नहीं होती। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा का उपाध्यक्ष राज्यसभा के सदस्यों द्वारा अपने सदस्यों के बीच में चुना जाता है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संघ राज्य क्षेत्रों द्वारा लोकसभा के कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर 20। संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि 20 से। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा में दिए गए सभी भाषण और अभियुक्तियाँ किससे संबोधित करती हैं? तो आंसर हो जाएँगे अध्यक्ष को। थर्ड ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति शासन के लिए शासन संसद का अनुमोदन कितनी अवधि के भीतर प्राप्त किया जाना चाहिए? तो राष्ट्रपति शासन के लिए संसद का अनुमोदन दो माह दो माह के भीतर क्या है, प्राप्त किया जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, क्या एक व्यक्ति को एक राज्य से अधिक का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? तो आंसर होगा हाँ, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश अधिकतम किस अवधि के लिए वैध होता है? है तो राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश हो जाएगा छः माह के लिए। राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश केवल छः माह तक रह सकता है और छः माह की अवधि के समापन के पूर्व ही विधानमंडल या राज्य विधान सभा का सत्र प्रारंभ हो जाए तो अध्यादेश को छः माह छः छः सप्ताह के अंदर विधानमंडल या विधानसभा द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। और यदि छः सप्ताह के अंदर अनुमोदित नहीं किया जाता है तो अध्यादेश निष्प्रभावी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवा निवृत्त आयु क्या है? मतलब वो रिटायर्ड कब होते हैं? तो आंसर हो जाएगा पैंसठ वर्ष। उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश को उसके कार्य से सिद्ध दुराचार या आयोग के आधार पर हटाया जा सकता है किसके द्वारा? किसके द्वारा हटाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। तो यहाँ पर क्या था, उच्च न्यायालय के कोई एक न्यायाधीश है उच्च न्यायालय के, उसको हटाने के लिए क्या किया जाएगा, संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा उसको हटा दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, न्यायिक समीक्षा की अभिकल्पना कहाँ के संविधान द्वारा ली गई है? तो आंसर हो जाएगा हमारा यूएसए के संविधान से ली गई है। न्यायिक समीक्षा की अभिकल्पना यूएसए के संविधान द्वारा ली गई है। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का पद शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती? तो आंसर राष्ट्रपति द्वारा हो जाएगा। एक रिट का अर्थ है, तो एक रिट का अर्थ हो जाएगा एक प्रभुता संपन्न सरकार के नाम एक ऊपर न्यायालय द्वारा द्वारा मोहर के अधीन जारी एक औपचारिक आदेश जो एक अधिकारी को कुछ विशिष्ट कार्य करने से रोकने के लिए जारी किया गया। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है? तो न्यायपालिका जवाबदेह होती है विधायिका के प्रति, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। लोकतंत्र सॉरी भारत में एक राजनीतिक दल को मान्यता प्रदान की जाती है किसके द्वारा? चुनाव आयोग के द्वारा जो है राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान की जाती है चुनाव आयोग द्वारा। संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की बैठकें होती हैं कितनी बार? तो आंसर होगा हमारा वर्ष में एक बार। वर्ष में नियम के अनुसार महासभा की बैठक प्रतिवर्ष सितंबर माह के तीसरे मंगलवार से आरंभ होती है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन जो है 2004 के टीजीटी सिविक्स से रिलेटेड है, पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और अगले वीडियो के साथ।